दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, आपके मन में एक प्रश्न उठ रहा होगा कि समृद्ध कार्यक्रम के तहत भाषा और गणित की जो 48 दिनों की कार्य योजना प्रदान की गई है, जो बुकलेट हमें प्राप्त होने वाली है, उसके अनुसार हम शिक्षण योजना कैसे बनाएँ। दोस्तों, जो बुकलेट दी गई है उसमें हमें शिक्षण योजना बनाने के तरीके बताए गए हैं, लेकिन बनी बनाई शिक्षण योजना हमें नहीं दी गई है। आधारशिला क्रियान्वयन संदर्शिका में जो गणित की शिक्षण योजनाएँ दी गई हैं वो सितंबर से आगे के लिए है, लेकिन उसके पहले की जो शिक्षण योजनाएँ हैं, जिसे आप ध्यान आकर्षण शिविर या फाउंडेशन लर्निंग शिविर कह रहे हैं, उसकी शिक्षण योजना कैसे बनेगी? तो समृद्ध कार्यक्रम के तहत जो बुकलेट आपको प्राप्त होने वाली है, उस बुकलेट में शिक्षण योजनाएँ नहीं दी गई हैं, शिक्षण योजनाएँ बनाने के तरीके दिए गए हैं और कब कब क्या क्या पढ़ाना है, किस पर कार्य करना है, ये दिया गया है। लेकिन दोस्तों, शिक्षण योजना तो आपको बनानी ही होगी, भाषा की भी और गणित की भी। तो अभी से तैयार कर लें, आप पहले से शिक्षण योजना बनाकर रख लें, ताकि जैसे ही आपका क्लास शुरू हो जाए फटाफट आपके पास बनी हुई शिक्षण योजनाएँ रहेंगी तो आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो दोस्तों, यह वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है, क्योंकि इसमें मैंने एक शिक्षण योजना बनाकर उसका नमूना दिखाया है कि समृद्ध कार्यक्रम की बुकलेट को फॉलो करते हुए किस प्रकार से आपको शिक्षण योजना बनानी है। तो आइए हम आपको वीडियो में दिखाते हैं प्रथम सप्ताह प्रथम दिवस की पहले कालांश की शिक्षण योजना का नमूना, और आप इस प्रकार बनाएँ प्रथम आठ सप्ताह की शिक्षण योजनाएँ। दोस्तों, वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा, तभी बातें आपको क्लियर हो पाएँगी। तो आइए आगे बढ़ते हैं, दिखाते हैं। दोस्तों, ये मैंने शिक्षण योजना बनाया है। देखिए, समृद्धि कार्यक्रम के तहत कक्षा एक भाषा की जो प्रथम दिवस की पहले सप्ताह के पहले दिन के पहले कालांश की, दोस्तों आपको पता है कि कक्षा एक में भाषा के तीन कालांश दिए गए हैं। पहला कालांश अलग है और दूसरे और तीसरे कालांश को एक साथ मर्ज करके डिकोडिंग पर काम करना है, और पहले कालांश में मौखिक भाषा के विकास पर हमें कार्य करना है। तो पहले कालांश की एक शिक्षण योजना मैं लेकर आया हूं, एक साथ तो सब नहीं ला सकता हूं आपके सामने। तो आइए इसको समझ लीजिए कि पहले कालांश के पहले दिन की शिक्षण योजना कैसे बनेगी। तो यहां पर देखिए, दिनांक कक्षा एक है, विषय हिंदी है, समय 35 से 40 मिनट। ठीक है, 40 मिनट का टाइम निर्धारित कर दिया गया है। अब आप 35 नहीं बल्कि आप 40 मिनट कहेंगे। लर्निंग आउटकम के विषय में चर्चा कर लें दोस्तों। जो लर्निंग आउटकम है, जो हमारी प्रेरणा सूची दी गई है, कक्षा एक हिंदी के 14 लर्निंग आउटकम दिए गए हैं, लेकिन इस जो है फाउंडेशन लर्निंग शिविर के दौरान हम पूरे 14 लर्निंग आउटकम पर काम नहीं कर पाएंगे, क्योंकि इतना समय नहीं है तो उस लर्निंग आउटकम को कम कर दिया गया है और समृद्धि बुकलेट में जो है सिर्फ़ नौ लर्निंग आउटकम के बारे में बताया गया है। हमें उन्हीं नौ लर्निंग आउटकम पर काम करना है इस 48 दिनों के अंदर। तो उसमें पहला लर्निंग आउटकम है कि बच्चे ग्रेड वन के स्तर की कहानियों और कविताओं का आदर्श वाचन सुनकर समझ पाएँगे। इसी लर्निंग आउटकम पर आपको काम करना है और पूरे सप्ताह काम करना है, सिर्फ़ एक दिन नहीं, पूरे सप्ताह। ये तो पहले दिन की कार्य योजना है, ऐसे ही दूसरे दिन, तीसरे दिन, चौथे दिन, पांचवें दिन और छठवें दिन आकलन और पुनरावृत्ति होगा दोस्तों। पहले सप्ताह को छोड़कर दूसरे सप्ताह से छठवां दिन जो शनिवार होगा उस दिन जो है बच्चों का आकलन और पुनरावृत्ति पर कार्य करना है। तो यहाँ पर समृद्धि कार्यक्रम के तहत जो पहले दिन की शिक्षण योजना में है उसमें है चित्र चार्ट खेत पर चर्चा। चित्र चार्ट आप सभी को प्राप्त हो चुके हैं दोस्तों, आपके विद्यालय में रखे हैं। अगर आपको जो है शिक्षण योजना बनाते समय आपके पास चार्ट ना हो तो आप क्या करेंगे? ऐसी स्थिति में आप Prerna UP dot N I C dot in खोलिएगा प्रेरणा साइट को, और उस पर आप जाइएगा टीचर्स कॉर्नर में, टीचर्स कॉर्नर में पोस्टर पर जाइएगा तो आपको ये सारे चार्ट सारी जो कुछ भी आपको प्राप्त हुआ है सब वहाँ पर दिखाई पड़ेंगे, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं जैसा कि मैंने आज किया है। ठीक है दोस्तों, तो पाठ इकाई जो है वो क्या है? चित्र चार्ट खेत पर चर्चा। यहाँ हम अभी किसी पाठ को बेस नहीं बना रहे हैं, यहाँ मौखिक भाषा का विकास और डिकोडिंग 48 दिनों के अंदर हमें कक्षा एक में ये दो कार्य करना है। तो मौखिक भाषा विकास के लिए शिक्षण योजना पहला है आपका सीखने सिखाने की सामग्री, सीखने सिखाने की सामग्री में चित्र चार्ट खेत, खेत का जो है चार्ट जो है बच्चों के सामने लगा होगा, आपको चार्ट प्राप्त हो चुका है, उसी पर हमें कार्य करना है। अब आइए देखते हैं कि हम चित्र चार्ट खेत पर कैसे कार्य करेंगे शिक्षण योजना में। तो देखिए दोस्तों, पहले जो है शिक्षण के आरंभ में कक्षा में अनुकूल वातावरण बनाने की विधियाँ या गतिविधियाँ। तो दोस्तों पहले पाँच से सात मिनट तक हम प्रतिदिन कक्षा में जब भी जाएँगे तो बच्चों को सहज बनाने के लिए कक्षा में अनुकूल वातावरण बनाने की गतिविधियाँ करेंगे। और पहले दिन की ये गतिविधि है कि शिक्षक कछुआ और खरगोश नामक कहानी को पूरे हाव भाव के साथ आदर्श वाचन करेंगे। और ये कहानी कहाँ मिलेगी आपको दोस्तों? आधारशिला क्रियान्वयन संदर्शिका भाग चार के पृष्ठ 67 पर, जो आपको आधारशिला क्रियान्वयन संदर्शिका मिली है उसके भाग चार के पेज नंबर सड़सठ पर जो है ये कहानी दी गई है। तो शिक्षक कछुआ और खरगोश नामक कहानी को पूरे हाव भाव के साथ आदर्श वाचन करेंगे। फिर उसके बाद शिक्षक कहानी के आधार पर बच्चों से निम्नांकित प्रश्न पूछेंगे। अगर खरगोश पेड़ के नीचे लेटकर आराम नहीं करता तो कौन जीतता? खरगोश ने आराम करने का क्यों सोचा होगा?
अगर आप खरगोश होते तो क्या करते? दोस्तों, जो हमारे प्रश्न हैं वो हाँ हाँ ना में जवाब देने वाले नहीं होने चाहिए। प्रश्न ऐसे होने चाहिए कि बच्चे के अंदर तार्किक शक्ति का विकास हो और कल्पनाशीलता का विकास हो। ऐसे प्रश्न जो है हमें बनाने हैं। हाँ और ना वाले प्रश्नों को हमको एवाइड करना है। फिर आते हैं दूसरा चरण जो है शिक्षण के दौरान। शिक्षण के दौरान हम क्या करेंगे? चित्र चार्ट खेत पर चर्चा करेंगे। 25 से 30 मिनट है और जो है आकलन के तरीके, अवलोकन, ये तो आप देखते ही रहेंगे बच्चा कि कौन बच्चा ध्यान दे रहा है, कौन नहीं ध्यान दे रहा है, कौन बच्चा कमजोर है, कौन तेज है, इन सारी चीज़ों पर जो है आपको विशेष ध्यान रखना है। और हमेशा जो है पढ़ाते समय आपको कमजोर बच्चे को बेस में रख के अपना शिक्षण कार्य करना है। कमजोर बच्चे के पास आप ज्यादा समय बिताने की कोशिश करेंगे। शिक्षक बच्चों को चित्र दिखाते हुए निम्नलिखित प्रश्न पूछेंगे। जो आपका खेत का चित्र है, चार्ट है, उसको बच्चों को दिखाएँगे। बच्चों को इस तरह से बैठाएँगे ताकि सारे बच्चों को जो है चार्ट दिखाई पड़े। इस चित्र में आपको क्या-क्या दिख रहा है, इस चित्र में कितने लोग हैं, आपको क्या लगता है यह कहाँ का चित्र होगा, खेत में क्या उगा है, क्या आपने खेत देखा है और कहाँ देखा है। यानी इस तरह के प्रश्न जो है बच्चों से करेंगे ताकि बच्चे के अंदर जो है मौखिक भाषा का विकास हो सके और बच्चा जो है बोलने में, अपने अपने बात को कहने में बच्चे के अंदर जो झिझक है वह दूर हो सके। शिक्षक चित्र चार्ट पर बच्चों के साथ विस्तृत चर्चा करेंगे और इस चर्चा में उनके अनुभवों को शामिल करने के साथ-साथ तर्क और कल्पना करने के लिए भी कुछ प्रश्न करेंगे। जैसे, यह सुबह, दोपहर या शाम का चित्र है, आपको कैसे पता चला? पेड़ के नीचे बैठा बच्चा क्या सोच रहा है? खेत में क्या काम किया जाता है और कौन काम करते हैं? अगर आप इस खेत में होते तो क्या काम करना पसंद करते हो और क्यों? तो दोस्तों, ऐसे प्रश्न है बच्चों के अंदर तर्क और कल्पनाशीलता का विकास करेंगे। ऐसे प्रश्न बच्चों से करने हैं कि वह कुछ बात कहने को फोर्स हो, अर्थात हाँ और ना वाले जवाब ना पूछे जाएँ। फिर शिक्षण के बाद जरूरी नहीं है कि हर शिक्षण योजना में सारे चरण जो है आपके फॉलो हों, लेकिन आप उन्हें डालिए, जो समझ में आए आप वो लिखिए, लेकिन मेन फोकस जो है आपको शिक्षण के दौरान और शिक्षण के पहले। शिक्षण के बाद क्या है, शिक्षक प्रत्येक बच्चों से उनके परिवेश में उगने वाली कुछ फसलों के विषय में जानकारी प्राप्त करेंगे। इसके लिए पाँच मिनट का समय है और आकलन की विधि वही अवलोकन और प्रतिक्रिया है। तो दोस्तों, इस तरह से ये पहले दिन की शिक्षण योजना आपके सामने मैंने प्रस्तुत कर दिया। गृह कार्य में सभी बच्चे अपने अपने माता पिता से पूछ कराएँगे कि धान की फसल किस मौसम में उगाई जाती है। दोस्तों, आपको मालूम है कि अभी बच्चों के अंदर लेखन का विकास नहीं हुआ है, इसलिए लिखने वाले होमवर्क से हमें बचना है। उन्हें ऐसे जो है होमवर्क देना है जो घर में जाकर वो अपने माता पिता से बात कर सकें, उनके अंदर मौखिक भाषा का विकास हो सके और माता पिता से पूछ करके आए।
कुछ ध्यान देने वाली चीजें यहाँ देखिए दोस्तों, नोट में है। शिक्षक इस गतिविधि द्वारा यह सुनिश्चित करेंगे कि सभी बच्चों को कक्षा में अपनी बात करने के पर्याप्त मौके मिले। चित्र चार्ट या कलरव एक के चित्रों पर कार्य करने के पहले शिक्षक चित्र से संबंधित ऐसे प्रश्नों की एक सूची बना लें जो बच्चे के अंदर तर्क और कल्पनाशीलता का विकास करता हो। तो दोस्तों ये रही जो है प्रथम कालांश, प्रथम दिवस, प्रथम सप्ताह की शिक्षण योजना जो मैंने बनाया है। आपको अगर आगे भी जरूरत होगी तो बताइएगा, मैं और शिक्षण योजनाएं आपके लिए इसी तरह से बनाऊंगा। लेकिन अभी से आप काम शुरू कर दीजिए, एक रजिस्टर लीजिए और उसमें पूरे 48 दिन की शिक्षण योजना आप जो है प्रत्येक कक्षावार कक्षा के लिए बना लीजिए, ताकि आपको शिक्षण कार्य करने में आसानी हो। तो दोस्तों आशा करता हूं कि मेरी यह शिक्षण योजना आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं ऐसे ही शिक्षण योजनाएं आपके लिए लेकर आने वाला हूं और भी शिक्षण योजनाएं बनाऊंगा। अब मैं खुद बनाऊंगा दोस्तों, अब मैं कहीं और से शिक्षण योजना नहीं लूंगा, बल्कि मैं खुद बनाऊंगा, क्योंकि मुझे भी बनाना है अपना रजिस्टर। तो जैसे जैसे मैं शिक्षण योजनाएं बनाता रहूंगा आपको प्रदान भी करता चलूंगा। लेकिन आप भी शिक्षण योजनाएं बनाइए दोस्तों, बिना बनाए काम नहीं चलेगा। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार।